हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत अच्छी recipe, स्वीट है, बहुत ही टेस्टी बनती है, जिसका नाम है शाही टुकड़ा। बहुत ही देखिए शाही भी दिख रहा है ये और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने एक पैन लिया हुआ है। अब इस पैन में मैंने आधा कप शक्कर और आधा कप पानी लिया हुआ है। आप जितना शक्कर लेंगे उतना ही आपको पानी लेना है और इसे अच्छे से एक उबाल आने तक पकाना है। इसकी हमें एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है। शक्कर अच्छे से घुल जाएगा तो गैस हमें बंद कर देना है इसमें। देखिए शक्कर अच्छे से घुल गया है। अब मैं इसमें नींबू का रस डाल रही हूँ थोड़ा सा, ताकि इसमें क्रिस्टल फॉर्म ना हो। तो और अच्छे से इसे मिक्स कर दे रही हूँ। तो देख सकते हैं आप, ऐसी कंसिस्टेंसी चाहिए इसकी हमें। कितने अच्छे से बन गया है। अब मैं इसे एक साइड में रख दूंगी थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। अब हमें rabri बनानी है, जिसके लिए मैंने एक मोटे तले की कढ़ाई ली है। उसमें मैंने दूध डाला है आधा लीटर गाय का दूध। आपको जो दूध चाहिए आप वो दूध का इसमें यूज़ कर सकते हैं। और अभी हमें इस दूध को एक उबाल आने तक अच्छे से पका लेना है। देखिए एक उबाल आ गया है इसमें अभी अच्छे से। अब मैंने Cornflour लिया है, 2 चम्मच के करीब Cornflour है। अब इसमें मैं इस गर्म दूध को डाल दूंगी और अच्छे से इसे मिक्स कर लूँगी। देखिए दूध को डालना है और अच्छे से विदाउट लम्स हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देख सकते हैं आप ये अच्छे से अभी मिक्स हो गया है इसमें। अब जो हमने Cornflour दूध में मिक्स किया था उसे उबलते हुए दूध में हमें डाल लेना है और अच्छे से हमें इसे थोड़ा गाढ़ा होने तक पका लेना है। अभी हमें बीच बीच में दूध चलाते हुए दूध के किनारों को भी अच्छे से निकालकर चम्मच की हेल्प से दूध में ही मिक्स करते जाना है। दूध अभी थोड़ा गाढ़ा हो गया है, थोड़ा सा ही गाढ़ा हुआ है, तो उसमें मैं अभी 1/8 कप के करीब शक्कर डाल रही हूँ। आप आपके स्वाद के अनुसार या आपको जितना मीठा पसंद है आप उसके अनुसार इसमें शक्कर डालिए और इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। देखिए मैं किनारों को वापस अच्छे से साफ़ कर रही हूँ। अब मैंने इसमें Kesar का दूध लिया हुआ है। मैंने गर्म दूध में Kesar को 2 घंटे के लिए भिगो कर रखा हुआ था। तो देखिए कलर बहुत अच्छा आ गया है इसका। आप अगर चाहें तो इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं, येलो कलर का, ऑप्शनल है, बट मैंने Kesar का ही दूध डाला है, उसका अच्छा कलर आया है। देख सकते हैं अभी थोड़ा सा और गाढ़ा होना बाकी है। अब देखिए दूध अच्छे से गाढ़ा हो गया है। तो मैं अब इसमें डालूँगी काजू और बादाम। आप आपको जो पसंद है वो डाल सकते हैं ड्राई फ्रूट्स। और थोड़ा सा मैं ड्राई फ्रूट्स रख रही हूँ गार्निशिंग के लिए और इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। इसे अभी मैं और 10 मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पर पका दूँगी।
तो देखिए रबड़ी बनकर तैयार है। मैंने जितना दूध लिया था उसका 3/4 क्वांटिटी मैंने बचा कर रखा है, यानी मैंने आधा लीटर दूध लिया था तो उसका 3/4 क्वांटिटी है ये इतना। तो रबड़ी बनकर हमारा तैयार हो गया है। तो मैंने अभी ब्रेड का स्लाइस लिया हुआ है, वाइट ब्रेड का, इसको साइड से कट किया है और अब मैं इसे बीच से कट कर दे रही हूँ। तो देखिए आप, मैंने इसे बीच से कट कर लिया है। इसी तरह मैं दूसरा जो ब्रेड है उसको भी कट कर लूँगी। आराम से कट करना है, नहीं तो जो पूरा ब्रेड है वो टूट जाएगा। तो देखिए मैंने कट कर लिया है बीच से भी ब्रेड को। तो रेडी है। अभी इसे हम तेल में फ्राई कर लेंगे। तो मैंने एक पैन में तेल लिया हुआ है, 3 बड़ी चम्मच तेल लिया हुआ है। इसे अच्छे से अब मैं गर्म होने दूंगी। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब मैं इसमें ब्रेड डाल रही हूँ और लो फ्लेम पर ही मैं इसे अच्छे से फ्राई कर ले रही हूँ। और अच्छे से हमें इसे अभी पलटी कर लेना है। मैं चिमटे की हेल्प से इसे पलटी कर रही हूँ। आपको जो भी कंफर्टेबल लगे आप उससे पलटी कर सकते हैं। देखिए अच्छे से थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। इसे हमें ज़्यादा फ्लेम पर नहीं रखना है, नहीं तो ये जल जाएगा, फिर ये खाने में टेस्ट भी नहीं अच्छा आएगा। तो ध्यान रहे लो फ्लेम पर ही हमें इसे फ्राई कर लेना है।
अब देख सकते हैं इसे अच्छे से कलर आ गया है गोल्डन ब्राउन दोनों तरफ से। अब मैं इसे टिश्यू पेपर पर निकाल लूँगी। देखिए मैं इसे अभी टिश्यू पेपर पर रख रही हूँ ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। अब बचे हुए ब्रेड को भी मैं अच्छे से फ्राई कर ले रही हूँ। तो देखिए दोनों बाजू से अच्छे से फ्राई हो गया है ये। अब इसे भी टिश्यू पेपर में निकाल कर ले रही हूँ। और अब ये जो चाशनी है उसे मैंने थोड़ा सा गर्म कर लिया था, उसमें ये ब्रेड को 10 से 12 सेकेंड के लिए मैं अच्छे से इसमें डिप कर रही हूँ। ज़्यादा देर के लिए हमें इसे डिप नहीं करना है, नहीं तो क्या है ये बहुत ज़्यादा नरम हो जाएगी। तो देख सकते हैं आप, इसे मैंने अच्छे से 12 सेकेंड के लिए इसमें डिप कर लिया है। अब मैं इसका प्लेटिंग करूँगी, तो इसे मैं एक प्लेट में ऐसे निकाल ले रही हूँ। इसी प्रकार मैं और सारे ब्रेड्स को भी कर लूँगी। देख सकते हैं आप, मैंने और भी जो ब्रेड है उसे डिप कर लिया था। इसका भी मैं अच्छे से इसे प्लेटिंग कर लूँगी। एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ मैं इसे। तो देख सकते हैं आप, मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया हुआ है। अब इसके ऊपर मैं इसको रबड़ी को डाल दूँगी। देखिए रबड़ी बहुत अच्छी गाढ़ी हो गई है, जितनी ठंडी हो जाती है उतनी अच्छी गाढ़ी हो जाती है। तो देखिए मैंने रबड़ी को डाल दिया है इसके ऊपर। आपको जितना पसंद है आप आपके अकॉर्डिंग इस पर रबड़ी डाल सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर जो मैंने काजू और बादाम रखे हुए थे बचाकर, उससे इसके ऊपर गार्निश कर रही हूँ। आप कोई भी ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे गार्निश कर लिया है। बहुत ही टेस्टी बनती है, आप भी बनाइए और प्लीज़ आपका feedback मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए और प्लीज़ चैनल को subscribe करना ना भूलिए। Thanks for watching.